इस पेड़ पर कलावा बांधने से होता है लाभ। स्त्रियां पति की दीर्घायु के लिए बांधती हैं इस पेड़ पर कलावा। जीवन में खुशहाली बनी रहती है। तीनों देव ब्रह्मा, विष्णु, महेश का आशीर्वाद प्राप्त होता है। हिंदू धर्म में कलावा बांधने का महत्व हमारे शास्त्रों में बताया गया है। कहते हैं कि हाथ में कलावा बांधने से नकारात्मकता समाप्त हो जाती है। यह आपके हाथ में रक्षा सूत्र की तरह काम करता है। लेकिन कुछ ऐसे पेड़ पौधे हैं जिसमें कलावा बांधा जाता है। हिंदू धर्म में माना जाता है कि पेड़ पौधों को कलावा बांधने से मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है और कई ग्रह दोष भी दूर होते हैं। चलिए जानते हैं वो कौन कौन से पेड़ हैं जिसमें कलावा बांधना शुभ माना जाता है। केले के पेड़ की पूजा करने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं। अगर आप गुरुवार के दिन केले के पेड़ में पूजा करने के साथ ही कलावा बांधते हैं तो इससे भगवान विष्णु और बृहस्पति देव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। वैवाहिक जीवन में भी खुशहाली बनी रहती है। आंवले के पेड़ की पूजा करने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं। गुरुवार या शुक्रवार के दिन आंवले के पेड़ की 7 बार परिक्रमा करते हुए कलावा बांधने से जीवन में खुशहाली बनी रहती है। शमी का पौधा जिस घर में होता है वहां शनिदेव और शिवजी की कृपा बनी रहती है। शनिवार के दिन शमी के पौधे में कलावा बांधने से शनि महाराज प्रसन्न होते हैं। साथ ही अगर आपकी कुंडली में राहु का दोष है तो वो भी कम हो जाता है। हिंदू धर्म में पीपल के पेड़ की बहुत ही मान्यता है। लोग शनिवार के दिन इसकी पूजा करते हैं। पीपल के पेड़ में कलावा बांधने से घर में सुख, शांति और सकारात्मकता बनी रहती है। सुहागिन महिलाओं द्वारा बरगद के पेड़ की पूजा करने से अखंड सौभाग्य का वरदान प्राप्त होता है और दाम्पत्य जीवन में खुशहाली बनी रहती है। माना जाता है कि बरगद के पेड़ में कलावा बांधने से संतान सुख की प्राप्ति होती है, साथ ही पति की आयु लंबी होती है। भारत में स्त्रीत्व के साथ सौभाग्य का जुड़ाव हमेशा से ही रहा है। इसी सौभाग्य को अखंड रखने के लिए ये महिलाएं तमाम व्रत, तीज, चौथ, पूजा वगैरह करती हैं। इन्हीं में से एक है वट सावित्री व्रत पूजा, जिसे बरगदहिया या वट अमावस भी कहते हैं। इसकी तिथि को लेकर अलग अलग जगहों पर अलग अलग वर्णन है। आमतौर पर जेठ मास की अमावस्या को यह व्रत किया जाता है। तिथियों में अंतर होने के बाद भी इस व्रत का उद्देश्य है सौभाग्य की वृद्धि और पतिव्रत धर्म का पालन करना। इस व्रत में सावित्री और वटवृक्ष दोनों का ही बड़ा महत्व है। कहते हैं कि बरगद के पेड़ में तीनों देवों का वास है। दार्शनिक दृष्टि से देखें तो वटवृक्ष दीर्घायु व अमरता के प्रतीक के नाते ही स्वीकार किया गया है। वटवृक्ष ज्ञान व निर्माण का भी प्रतीक है, इसीलिए वटवृक्ष को पति की दीर्घायु के लिए पूजना इस व्रत का अंग बना। महिलाएं व्रत पूजन कर कथा कर्म के साथ साथ वटवृक्ष के आसपास सूत के धागे को परिक्रमा के दौरान लपेटती हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।